आप सभी का अभिनंदन नमस्कार और मैं एक्षमाप्रार्थी हूँ कि आज ये जो प्रेस कॉन्फरेंस जो हमने ग्यारह बजे के लिए तै किया था हमने देरी से आरंब किया है और आप भी जानते हैं कारण क्या है हम सब शद्धा के साथ टीवी पर हमारे जो जवान जो अफसर हिंदुस्तान के आर्मी के जिन्होंने शहादत प्रात किया है जिन्होंने माभारती के लिए बलीदान दिया है जम्मू कश्मीर में लड़ते हुए उनके अंतिम यात्रा को देख रहे थे और सभी के मन में दुख भरा हुआ था सभी किस प्रकार से हम सब अपने देश अपने भारत के लिए कुछ कर सके इस प्रकार की भावना के साथ जुड़े हुए थे मगर मुझे आश्चर यह होता है कि जब ऐसी परिस्थिती देश में होती है आप लोगों में से कई चैनल ये भी दिखा रहे हैं कि अभी अटाक्स चल रहे हैं आतंकवादी हमले हो रहे हैं उस बीच भी कुछ नेता ऐसे हैं जो बयान देते हैं जो देश के विरोध होता है जिसमें देश का विरोध होता है कॉंग्रेस के जाने माने नेता कॉंग्रेस के दिगज नेता सैफुद्दिन सोज उन्होंने कश्मीर में इस हमले को लेकर जिस प्रकार का बयान दिया है और कहा है कि हिंदुस्तान को चाहिए कि वो पाकिस्तान के साथ नकेवल बात करें अ आतंकवादियों के धिमाग के अंदर आतंकवादियों के मन के अंदर क्या चल रहा है उन्हें क्या चाहिए उसे भी समझने की कोशिश प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को करना चाहिए आप सोच के देखिए ये कॉंग्रेस की सोच है ये कॉंग्रेस की सोच है सैफुद् पिगजनेता हैं जिन्होंने जम्मू कश्मीर को लेकर पहले अपने किताब में कश्मीर को लेकर प्लेबिसाइत होना चाहीए कश्मीर अलग होना चाहीए इस प्रकार के बयान भी दिये उन्होंने आज कहा है कि आतंकवादी के मन के अंदर आतंकवादी के दिमाग में क्या चल रहा है हिंदुस्तान का ये फर्ज है कि हिंदुस्तान ये जानी आर्मी के चीफ को सड़क का गुंडा कहती है कॉंग्रेस और आतंकवादी के मन को पढ़ने के लिए प्रयास करना चाहिए इस भयान की हम निंदा करते हैं जहातक फारुक अब्दुल्ला और बाकी नेताओं का सवाल है उन्होंने भी पाकिस्तान से बाचित की फिस्टस की है मुझे दुख केवल इस बात का रहे कि हजारों बार हिंदुस्तान ने कहा है टॉक्स एंट टेरर के नेवर मूव तोगेदर उसके बावजूद जब सहादत चल रही हो जब वीव जवानों की अंतिन यात्रा चल रही हो कुछ समय इस प्रकार की मैं कहूंगा इस प्रकार के स्टेट्मेंट कहें जाएं ये नक्येवल अनुचित है अपी तु ये दुखत है हिंदुस्तान इससा जवाब लेका मुझे तो ये कहते हुए भी दुविधा होती है कहते हुए भी दुख होता है कि सैकुद्दिन सोज फारुक अग्दुला जैसे लोगों को एक मुखिस्थान इन राजनितिक पार्टियों ने दिया हुआ है अपने अलाइंस में अपने पार्टी में अपने अपने ग्रूप में उनको बॉयकॉट नहीं करते मगर बॉयकॉट करने की बात आती है तो लोकतंत्र में पत्रकारिता को किस प्रकार बॉयकॉट करना है उसको लेकर यह लोग आगे पढ़ रहे हैं यह जो इंडी अलाइंस है आप सभी जानते हैं आज 15 सेप्टेंबर है 15 सेप्टेंबर यानि अंतराष्टिय लोकतंत्र दिवस इंटरनाशनल डिमोक्रसी देन आज के दिन जिस प्रकार का एक सर्कुलर यह इंडी अलाइंस एधमंडिया अलाइंस कह लीजिए उन्होंने जारी किया है और कुछ पत्रकारों का नाम बकायदा नाम लिखकर जारी किया यह हिंडुस्तान के लोकतंत्रिक इतिहास में पहले कभी नहीं हुआ था कि इस प्रकार पत्रकारों के नाम के साथ कि हम उन्हें बॉयकॉट कर रहे हैं एक सर्कुलर जारी किया जाए यह पत्रकारिता का विरोध है और इंटरनाशनल डिमॉक्रसी यह में कही Comics दिखाता है कि कुछ ऐसे दल आज भी हिंडुस्तान में जो पहले भी लोकतंत्र पर विश्वास नहीं करते थे और आज भी लोकतंत्र और लोकतंत्रिक प्रक्रियाओं पर विश्वास नहीं रखते हैं एक इतिहास है, there is a chronology in history, आप याद कीजिए पंडित नेहरू, हिंदुस्तान के पहले प्रधानमंत्री, 10 मई 1951, 1951, 10 में 1951, हिंदुस्तान का पहला amendment, हिंदुस्तान के संविधान का जो पहला संशोधन होता है, वो संशोधन क्या थे? The first amendment of the Indian constitution was to curb the freedom of expression, किस प्रकार से, रेस्ट्रिक्ट किया जाए freedom of speech को, यह पहला संशोधन, प्रथम संशोधन था, पंडित जवाहाल नाल नहरू का, भारतवर्ष का, आप सोच के देखे, भारतवर्ष की उस समय इंटरिम सरकार चल रही थी, elections भी नहीं हुए थे, मगर एक interim government द्वारा पहला संशोधन, यह किस प्रकार freedom of speech को रोका जाए उसको लेकर था, इंदिरा गांधी, 25 जून 1975, declaration of emergency, the black day in the history of India's democracy, इकिहास में हिंदुस्तान के लिए एक काला धबा बना था, जब emergency लागू इंदिरा गांधी ने किया था, और लाखो पत्रकारों को जिस प्रकार से प्रताडित किया गया था, संपादकिये तक पत्रकार लिख नहीं पाते थे, पुलीस बैटकर देखती थी वहाँ पर, कि संपादकिये में कहीं इंदिरा गांधी के विरोध में कुछ लिखा जा रहा है या नहीं लिखा जा रहा है, मीशा कानून के अंतरगत न जाने, आप में से, आप में से कई लोग यंग पत्रकार यहां बैटे हैं, आप में से कितने के पिताओं के उपर, कितने के दादाओं के उपर, कितने के जानकारों के उपर, कितने ही पत्रकारों के उपर, जुल्म ढाया गया मीशा कानून के अंतरगत, इस विशय से भी हिंदुस्तान बाकि थे, राजीव गांधी, 29th August 1988, Defamation Bill 1988, आप याद करिये उस समय बोफोर्स चरम पर था, कुछ ऐसे पत्रकार थे, जाबास पत्रकार में कहूंगा उनको, और कुछ ऐसी पत्रकारीता थी, जिन्होंने बोफोर्स को, बड़े स्पस्ट रूप से उजागर किया था, the story of बोफोर्स and bride, किस प्रकार से भ्रष्ट और भ्रष्ट नेता बोफोर्स में लिप्त थे, राजीव गांधी जी के इस चरित्र को उजागर करने का काम कुछ बहुत बड़े अकबारों ने किया था, उनको लेकर जिस प्रकार एक defamation, कानून लाने का प्रयास, 1988 में राजीव गांधी की सरकार ने किया था, कानून ले भी आये थे, मगर हिंदुस्तान के इतिहास का वो पहला कानून बना जिसको वापिस लेना पड़ा, क्योंकि पत्रकार जगत एक होकर खड़ा हो गए, there was unity amongst the media people, सारे मीडिया के उस्तान जाग उठा और अंततो गत्वा प्रेस कॉंफरेंस करके राजीव गांधी को defamation bill 1988 वापिस लेना पड़ा, जिसमें उन्होंने सोचा था, कि जो गांधी परिवार के खिलाफ या उनके खिलाफ लिखेगा, उसे सजा दी जाएगी, राहुल गांधी जीसे मैं सवाल चाहता हूँ, लिस्ट तो आपने जारी किया है, क्या ये लिस्ट मुहबबत की दुकान की लिस्ट है, समान नफरत का और दुकान मुहबबत का ऐसा तो कभी नहीं हो सकता, आपने प्रदर्शित किया है, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, क्या ये लिस्ट मुहबबत की दुकान कदाचित नहीं है। मित्रों, जब ये नेता सवाल पूछते हैं, कॉंग्रेस पार्टी के नेता जब सवाल पूछते हैं, कि सर्जिकल स्ट्राइक में हमें सबूत चाहिए, जब कॉंग्रेस पार्टी के नेता और आम आद्मी पार्टी के नेता ये सवाल पूछते हैं कि सर्जिकल स्ट्राइक और एर स्ट्राइक फरजी था आप हमें सबूत लाके दिखाईए गिवस भी एविडेंस जब कॉंग्रेस पार्टी के दिखज नेता पूछते हैं कि भगवान राम किस कमरे में पैदा हुए बताओ इस कमरे में पैदा हुए या उस कमरे में पैदा हुए जब किसी दूसरे पॉलिटिकल पार्टी जो आज घमंडिया अलाइंस में हैं उसके नेता पूछते हैं भगवान राम ने किस इंजिनियरिंग कॉलेज से इंजिनियरिंग की बताईए जब ये सवाल पूछते हैं तो ठीक जायज इनको बॉइकॉट नहीं किया जाएगा मगर जब पत्रकार डिबेट में सवाल पूछ लेता है इनसे कि आपके राज्य में भरस्टाचार क्यों हो रहा है आपने जो आकड़े प्रस्तूत किये थे वो आकड़े गलत थे सही आकड़े ये क्या हिंदुस्तान की ग्रोथ स्टोरी आज विश्व में एक रेकॉर्ड नहीं कायम कर रही है क्या जी ट्वेंटी सफल हुआ या नहीं हुआ अगर इस प्रकार के सवाल कांग्रेस या इंडी अलाइंस के दूसरे लोगों से पूछ लिया जाता है तो आप बन जाते हैं और क्याष्व जो एं वह नेताओं पे सवाल नहीं उठा सकते हैं उन से सवाल नहीं पूच सकते हैं कि जाते हैं अभी वी नियुbereच अप्रविच, ऑद कर रहा आज मैं थे को स्यांपित्न ने बताया प्र्विच भूप्त रखी जाएगी बताया नहीं जायेगा. जब यह जाते हैं foreign country में और विदेश पहन्त पक्रप्रॉब्वार किया जाता है। We don't have right to express ourselves in India. There is no freedom of speech in India. This is freedom of speech, Rahul जी. ये जो आपने लिस्त जारी की है ये freedom of speech ने ये पत्रकारत्य का संमान ये पत्रकारों का संमान है ये जो boycott करके आप संमान दिखा रहे हैं democracy का ये आज पुरा wishv देख रहा है पुरा हंदुस्तान देख रहा है और मित्रों आप सब पत्रकार बैठे हैं यहाँ पर और आपके माधियम से और PD के कैमरे के माधियम से मैं क्रोडों पत्रकारों से आग सवाल पूछता हूँ क्या ये जो 14 नाम लिखे गए हैं ये boycott के नाम है या ये target list है क्या इनको केवल boycott किया गया है या इनको target करने के लिए इनके नाम जारी किये गए है मैं ये सवाल पूछता हूँ, ये hit list है, कुछ ऐसे पत्रकार हैं जो debate नहीं करते हैं, जो debate नहीं करते हैं, आप उनमें guest भेजेंगे ही कैसे, तो उनके नाम क्यों रखे गए हैं, target करने के, F.I.R. डालेंगे, आपको छोडेंगे नहीं, आपको muscle के रख देंगे, और आप बता ये एक political party के कारेकरता होते हैं, अब मैं Congress के लिए या उनके party के लिए कहूंगा नहीं कि लाको कारेकरता हैं, आजारों तो हैं, कुछ साव तो हैं ही, आपके कारेकरता कल अगर इस hit list में जिनके नाम दिये गए हैं, उनके साथ दुर्विवार करें, उन पर हमला कर दें, क्य कि आपने list जारी की है बकाइदा, कि ये नफरती पत्रकार हैं, और press conference करके कहा है, ये नफरत का दुकान चलाते हैं, अगर कुछ लोग इनके ऊपर दुर्विवार कर दें, तो इसके लिए जिम्मेदार कौन हैं, तो मैं इसको boycott का list कदाचित नहीं कहूंगा, मैं कहूंगा this was a hit job done by a hit list released by the Congress Party and the India Lions, ये एक hit job है, और मुझे लगता है इसे सारे पत्रकार fraternity को बहुत गंधीता से लेनी के अवश्यक्ता है, बंगाल में तो देव मालिया बागशी नामा के पत्रकार परसोही शायद गिरफतार भी हुए है, कि अबल इस कारण से गिरफतार हुए है क् उन्होंने सचा ही दिखा लिए, किस-किस को बॉयकॉट करेंगे राहुल जी, सोनिया जी किस-किस को बॉयकॉट करेंगे आ, चन्दिनों पहले तो ये रंदीव सुर्जेवाला जी बोल रहे थे, एक भाशन में कह रहे थे, कि जिन-जिन लोगों ने, जिस जनता ने जनता राक्षस है, जो मोदी को वोट देती है, जो बीजेपी को वोट देती है, वो राक्षस है, उसका बॉयकॉट होना चाहिए, इवियम तो पहले से ही खराब है, इलेक्शन कमिशन तो भिक चुका है, जुडिशियरी और सुप्रीम कोट इनके जजों को भी छोड़ा न नहीं गया है, कौन सा ऐसा इंस्टिटूशन है भारत वर्ष में, जिस इंस्टिटूशन के किलाफ, कॉंग्रेस पार्टी और ये इंडी अलायंस वालों ने खराब नहीं कहा है, और उनका बॉयकॉट नहीं किया है, मैं आज आपको खुल के बताता हूँ, जनता भी जिन्दाबाद है, इलेक्शन कमीशन भी जिन्दाबाद है, सुप्रीम कोट भी जिन्दाबाद है, केवल अगर किसी से नहीं हो पा रहा है, जिसको बॉयकॉट वाकई करना चाहिए, कॉंग्रेस पार्टी को तभी उसका कुछ कल्यान होगा, उसका नाम राहुल गांदी है पूरे दुनिया को बॉयकॉट करने चले है, पत्रकार भी जिन्दाबाद है, वो भी अपना काम कर रहे हैं, हरे नेता में दम नहीं है भाईया, बॉयकॉट किस को करोगे, जन्ता को बॉयकॉट करोगे, सुप्रीम कोट को करोगे, पत्रकारों को बॉयकॉट करोगे, टीरी हो सकता है एकार परसंट है और मुझे एक प्रश्ण वो अवार्वापसी गैंग और जो मुंबत्ती वाले हैं उनसे भी पूछना है कि आज शाम को कहीं मुंबत्ती ये सुलगाएंगी या ने ये अगर हमारे तरफ से कोई लिस्ट जारी हो गई होती तो प्रकेट में मुंबत्ती कम पड़ जाती है बलैक में मुंबत्ती विक्री हो रही होती मतलब इस प्रकार की अभद्रता मैंने आज तक नहीं देखी आप सोचके देखिए यह सब जो सिलेक्टिव आउट्रेयर से एक भी मुंबत्ती इन्होंने खरीदा है या नहीं खरीदा है मैं जानना चाहता हूँ यह अवार्ड वापसी गैंग एक अवार्ड वापस करें कि सारे अवार्ड वापस करने वाले गुमते थे सर्टिविकेट लेकिया अवार्ड वापस लो हमारी अवार्ड वापस करेंगी यह इतने पत्रकारों के खिलाब हिट्लिस्ट आपने जादी की वो चंदरशेखर जी है शिक्षा मंत्री बिहार के उन्होंने आज स्री राम चरित मानस को पोटासियम साइनाइड बता दिया कि ये पोटासियम साइनाइड है एक शब्द ने निकल रहा हैं के मुँझ से किसी इलिस्त जारी करने वालों के या आप इस मंत्री को आप बॉयकॉट करेंगे या नहीं करेंगे राहूल बाबा जहां भी फॉरंड कंट्री में है जवाब दीजिए या आपने पत्रकारों को तो बॉयकॉट कर दिया ये जो चंदरशेखर जी हैं जो कह रहे हैं कि रामचरित मानस ये पोटैशियम साइनाइड है ये जार है आपने हिम्मत है उस पॉलिटिकल पार्टी को और उसके इस नेता को बॉयकॉट कर सकते हैं क्या सैफुद्दिन सोज जो बोल रहा है आतंकवादियों के मन के अंदर क्या चल रहा है उसे हमें पढ़ने क्या बचकता है इस सैफुद्दिन सोज को राहुल गांधी सोनिया गांधी बॉयकॉट करने की हिम्मत रखते हैं क्या हिम्मत है तो दिखाईए जो पत्रकार जी ट्वेंटी और भारत के लिए ठीक बोल दे उसको बॉयकॉट करना है और जो भारत वर्ष के लिए खराब बोले उसके साथ खराब अरे ये लोग तो उसामा जी के साथ खराब हो गया उसामा जी को पानी में ढखेल दिया उसको लेकर दिखबजे सिंग तीन दिन नहीं सोय थे आतंकवादी वो बाटला हाउस में मर गए थे तीन उसमें सोनिया गांधी जी रो रो के बेहाल हो गई थी इनका हाल तो ये है आतंकवादीयों के साथ खड़ा होना है उनको बॉयकॉट नहीं करना है बाटला हाउस वाले आतंकवादीयों को देखकर के सोनिया गांधी उनके डेड बॉडी इसको रो दी थी, तो सोने ही पाई थी, कि मैं नहीं कह रहा हूं, नहीं के निता, जलमान पुर्शीद ने कहा, कि सोनिया गांधी कुड नॉट स्लीप फूर थ्री नाइट्स, विकास तीन बेचारे आतंकवादी मारे गए थी, उनको boycott करने की इन में हिम्मत नहीं है, बॉड़़़़ट करना किसको है, जो न्यूज में हिंदुस्तान के विशय में सही खबर दिखाता है, उसको boycott करना है, बॉड़़़़़़ आप करिये, देश की जनता जब आपको boycott करेगी, तब आपको समझ में आएगा, बहुत बहुत धन्यवाद कोई प्रश्ण हो तो अबसे जितने भी इंडी अनायंस वाले हैं इन सब के अंदर हिंदू धर्म के ये जो जहर भरा हुआ है उनके हर वाक्य में ये विचय दिख रहा है वरना आप सोचिए कोई ये बोल सकता है कि हिंदू धर्म डेंगू है कोई ये बोल सकता है कि हिंदू धर्म मलेरिया है कोई ये बोल सकता है कि हिंदू धर्म एड्ज है ऐसे शब्दों का तो प्रयोग ये रोज रोज कर रहे हैं औ पर एक करोडो लोगों की आस्था है, राम नाम सत्य है कहके हम सब इस धाम से परलोक जाते है। उस राम के नाम को जहर बताना इतनी हिम्मत जो लोग रखते हैं, वो इस देश के ही मूल आस्था पर सवाल करते हैं, उस पर चोट करते हैं, इसमें तो कोई दोमत ही नहीं है, उनका पूरा जंता बैकोट करेगी, आप देखिएगा, पूरा लिस्ट उनका लिस्ट भी ने नि आम आदमी पाटी के बारे में तो सवाल पूछिए ही मत, यह आम आदमी पाटी वो पाटी है, यह तो अभी 14 की लिस्ट निकली है, उन्होंने तो 24 की लिस्ट निकाली थी बॉयकॉट करने की, लालू प्रशाद यादा उसमें नमबर वन थे, कि सबसे बड़ा भरस्ट ये नमबर टू पे फिर वो जितने, जिसके साथ अभी सब गलबईया कर रहे हैं ये, अरविंद केजरिवाल जी, वो सबसे नमबर वन भरस्ट पे थे, और आप सब के साथ बैठ कर बोल रहे हैं कि BJP खराब है, आप सोची उस आम आदमी पाटी पे, यह सारे पाटी को थी, अधी रंजन चौधी महंताब एनर्जी को बोईकॉट कर रहे हैं, वहाँ पर पंजाब में आमादमी पाटी बोल रहे थी, हम कॉंग्रेस को घुसने नहीं देंगे, यहाँ पर नितिश कुमार और आर जेडी में 36 का अखड़ा चल रहा था, यह एक दूसरे को झाल